धनबाद पुलिस को बड़ी सफलता मिली है धनबाद और आसपास के शेत्रों में वेवसाईयों को धमकी फाइरिंग और बंबाजी मामले में गैंग्स्टर प्रिंस खान का नेटवर्ग ध्वस्त किया है प्रिंस खान के मेजर के नाम से कुख्याद अपरादी समेट एक सफेद पोश्ट को भी गिरफतार किया गया है अपरादियों के पास से आधा दर्जन आमस और भारी संख्या में कार्तूस बंकिस साथ 50,000 नगदी भी बनामत किया गया है इस पूरे मामले में चार अपरादियों को पोलिस ने गिरफतार किया है जिसमें नसीम अनसारी उर्फ रजी एहमद खुद को मेजर के नाम पर वैफसाईयों को धमकी देने का काम करता था जो की पहले भी जेल जा चुका है आठ वर्ष जेल में रहने के बाद पेरोल पर हुई रहाई के बाद नाम बदलकर वो पश्चिम मंगाल में ठिकाना बना कर लोगों को धमकी देता था हाला कि पूर्व में भी मेजर के नाम से एक सक्ष को पोलिस जेल भेज चुकी है वैपारियों को फोन नंबर इकटा करने में शामिल शक्ष को भी गिरफटार किया गया है कुछ इछत में सफेद पोश्च फरजी पत्रकार भी है जो जाच के दारे में है मेजर लगतार प्रिंस के संपर्क में था पकड़े गए नसीम अंसारी, सद्दा मंसारी, राजु इंसारी, नंबर इकटा करना और विकास सिंग आम सप्लाई करने का काम किया करता था जो की धनबाद का ही रहने वाला है धनबाद SSP संजीव कुमार ने आज प्रसवार्ता कर इस बारे में जानकारी दी है पिछले कुछ दिनों से लगतार धनबाद के वैवसाईयों को मेजर के नाम से वाटस अप मेसेज़े जा रहे थे और काल आ रहे थे उसमें मेजर के नाम से धंकी भी दी जा रही थी और कुछ वैवसाईयों के यहां गोली भी चली और बम भी चले थे जैसा आप लोगों ने पुर में भी रिपोर्ट किया है सब लोगों ने मिलकर के इसमें जब फर्दर अनुसंधान किया तब हम लोगों को पता चला कि नहीं एक बंदा जो है वो वेस्ट बंगॉल में रह रहा है और वहां से सारी कारवाई की जा रही है और फर्दर अनुसंधान में भी पता चला कि उसने अपना च्छदम नाम बना रखा है और एक फरजी नाम से वो वेस्ट पंगॉल में रह रहा है तो इसी अनुसंधान के क्रव में फिर एक और इसमें एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि इसके हथियार का जो में सप्लायर था जहां से हथियार आता था इन घटनाओं के लिए उस वहां तक भी हम लोग नहीं पहुँच पाये थे लकली इन दोनों वेक्ती जो शामिल थे जो मेजर के छदम नाम से काम कर रहा था और दूसरा जो हथियार का मुख्य सप्लायर था वहां तक हम लोग अनसंधान के करव में पहुँचे अदोनों की घ्रफसारी हुई है जो अभी क्योंकि इनके अन्य साथी भी पकड़े गए हैं साथ में अन्य तीन जो इनके साथ में जो काम करते थे वो भी पकड़े गए हैं इनके मुबाइल से भी पता चला कि मेजर जो नसीम अंसारी है जो पकड़ा गया है नसीम अनसारी नसीम अनसारी फोन कॉल है ये उसे इस संपर्क में था वीडियो कॉल से भी बात होती थी और ये सारा जितना भी घटना यहां कारीट हुई है कई में ये खुद शामिल रहा है अभी जब हम लोगों ने सारे इसके अपरात कर्मियों को पकड़ लिया और जब इसके पास आदमी नहीं था तो में इसके पुर्व में हम लोगों ने एक को पकड़ा था तो तो मेंजर वह भी सो कॉल मेजर था तो ये दूसरा मेजर पकड़ा गया है तो इसलिए इसमें हम लोगों के घळला जो घब हई बाजला जो वैपारियों का जो फोन नंबर इकठा करता था एक बंदा भी यह टोटल रूट था जिसमें रूट्स के जो कुछ लोग जो इंपॉर्टेंट लोग थे उनकी गरफतारी हुई है तो चे अच्छे अधियार हम लोग बरामद हुए हैं पांच आटमेटिक पिस्टल्स हैं इसमें और बहुत ही अच्छा पिस्टल है मतलब इसमें करीब चप पाई से किया था तो वो 50,000 रुपे बरामद किये गए हैं बाकी इनका जो नेटवर्क के अन्य चोटे चोटे लोग थे वो भी लगातार हम लोगों के अनुसंदान में हम लोगों ने उनको ढखा है और कुछ वाइट कॉलर लोगों से भी इनको साहता मिल रही थी जो खासक पिसे लोगों सभी वो थे का नाम लोगों ने बताया है हम लोग सब के विरुद अनसंदान कर रहे हैं और जिनके विरुद भी जो अविडिन्स आएगा उसके अनुसार हम लोग पनके वरुद कारवाई करेंगा जो टोटल अप्रात कर्मी जो गिरफतार हुए है वो चार प्राइद कर्मी गिरिफतार हुए है नसीम अंसारी ये अब वर्तमान में नया मुहला आसन सोल पस्चिम मंगाल कर रहने वाला है अच्छली में ये रहने वाला च्छाताबाद का तरासका है वर्तमान पता है इसका रेल पार नया मुहला आसन सोल दूसरा सद्दाम अंसारी है जो इसका relative है यह इसके साथ सारा इसका सारा कम देखता था यह तो मुख्यबंदा नसीम का, इसके سाथ सद्दाम काम करता था ये लेकिन ये greedy, बिर्नी greedy कराने वाला है तीसरा है राजू अनसारी राजू सारा phone numbers वेगर ये चारोतरफ से फोन नम्बस लाता था नसीम को देता था राजुआ जोकता कराने वाला है और चौता विकास सिंग है जो सारे आमस का सप्लायार था सारा आमस को लाना बाहर से मुंगेर से या जो भी जुगार करना जुगार करके रखना नसीम तक उस आमस को पहुँचाना नसीम अपने बंदों से या विकास कभी कभी अपने किसी बंदे से उस आमस को नसीम तक पहुचाता था टोटल छे आमस इसमें बरामद हुए है इसमें पांच आटमेटिक क्रिस्टल है एक कट्टा है हमारा, चपन गोलियां है टोटल, इन लोगं के पास जो बं फेकते हैं, जो बं भी बरामद हुआ है, दो बं बरामद हुआ है, तीन मोबाइल है, जियो कंपनी का राउटर है, पचास एज़र रुपय नगद है, और एक काले रिंग की मोटसाइकल, जो मुखेत वोटर कार्ड, फरजी चालक लाइसेंस, यह सब कुछ उसने बना लिया था, अपने नए नाम से, तो वो सारा कुछ उसका फरजी सारे कार्ड बरामद किये गए हैं, लगातार प्रिंस से कांटाक्ट, हम तो बता ही रहे हैं, इनका हर दिन जो डिटेल्स है, वो प्रिंस से इस हिसाब से मीडिया में या पेपर्स में ऐसा आया है, लोग उसके नाम से ही सो काल गाइन चालता है, जबकि वो है नहीं है, उसको इतना सपोर्ट मिल गया, सो काल कई कार्णर से, कि उसका नाम हो गया, जबकि एक्शुल में गटना ये लोग कर रहे हैं, लगातार हम पुलिस ने ये प्रण लिया है, कि जो भी धनबाद के लोगों को धमकी देने का प्रयास करेगा, या उनके साथ कुछ गलत करने का प्रयास करेगा वहीं इस प्रसवार्ता में सिटी एसपी, ग्रामेड एसपी, सहित डी एसपी और कई थानों के थानेदार मौजूद रहें धनबाद से ब्यूर रिपोर्ट